नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। आसू सहायक अवर निरीक्षक के 133 पदों की वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं उन सभी बिहार के छात्रों के लिए एक बुरी खबर है। 16 अक्टूबर को इसका एग्जाम डेट मेंशन किया गया था, इस एग्जाम डेट को स्थगित कर दिया गया है और फिर से इसका इंतजार आपको दिसंबर महीने तक किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ऑफिशियल अपडेट है जो कि आप तक सबसे पहले यहाँ से शेयर किया जा रहा है। आप इस वीडियो को बहुत ही ध्यानपूर्वक देखेंगे। और कल भी मैंने एक अपडेट दिया था शाम को, उस अपडेट में बताया गया था आप लोगों की होमगार्ड की जो वैकेंसी निकाली गई है उसमें करीब 6000 लोगों का फॉर्म रिजेक्ट किया गया है, ऐसे लोगों का जिन्होंने अपना फॉर्म सही से नहीं भरा था। लेकिन 3000 ऐसे और लोग हैं उसमें जिन्होंने, अ, फॉर्म में सिग्नेचर और फोटोग्राफ का सही से मेल नहीं करने के ऊपर उनका भी फॉर्म रिजेक्ट किया गया है। उस वीडियो को भी जाकर देख लीजिएगा या तो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके देख लीजिएगा। मैं सारा अपडेट आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहा हूं। देखिए पूरा वीडियो देखिएगा तो चीजें समझ में आएंगी। और ऐसे ही पल पल की अपडेट के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों आप सभी को बता दें कि ये जो नोटिफिकेशन आ रहा है यहाँ पर बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग यानी कि बीपीएसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट से दिया गया है और ये एक दो हज़ार बीस एडवर्टाइजमेंट संख्या याद होगा आपको, आसू सहायक अवर निरीक्षक के पदों के लिए 133 पदों की वैकेंसी निकाली गई थी, जिसकी लिखित परीक्षा 16 अक्टूबर को निर्धारित की गई थी। लेकिन जिला प्रशासन द्वारा बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर यहां पर कार्य को लेकर कुछ परीक्षाओं के केंद्र पर अधिग्रहण किए जाने के कारण 16 अक्टूबर को यह आयोजित होने वाली परीक्षा स्थगित की जाती है। तो फिर से एक एग्जाम स्थगित हुआ। बिहार सरकार को पता है यहाँ पर कि सारे एग्जाम जब अक्टूबर में नहीं होने थे तो डेट मेंशन नहीं करना था इनको, एक एक एग्जाम करके स्थगित किया जा रहा है। यहाँ पर जितने भी छात्र इसकी तैयारी कर रहे थे उन सभी को बता दें कि अब आपका जो महीना अक्टूबर को हटाकर नवंबर और दिसंबर ऐसे महीने हैं जो कि आपको व्यस्त रखेगा पूरे एग्जाम को लेकर। अगर सब कुछ सही रहा, सरकार सही से बन गई, अच्छी सरकार बन गई, मतलब कहने का मतलब बहुमत वाली सरकार बन गई, तो ये सारे एग्जाम होंगे। नहीं तो ध्यान रखिएगा एक बात और मेरा कि अगर कहीं ज़्यादा मतलब समझ रहे हैं ना कि हौच पौच वाली सरकार बनी तो आपकी सारी परीक्षाएं यहाँ पे स्थगित पे स्थगित होती चली जाएंगी और आपको डेट पे डेट मिलता चला जाएगा। वैसे कामना करते हैं, आशा करते हैं ईश्वर से कि ये सारे एग्ज़ाम अब अक्टूबर से, अ, हटकर अगर दिसंबर में हो रहे हैं तो दिसंबर में फाइनल इनके एग्ज़ाम हो जाए और जनवरी फरवरी तक आप लोग की ज्वाइनिंग भी करा दी जाए अगर संभव होता है तो। बिहार पुलिस का देखिए अभी तक फिजिकल रोक के रखा गया है, अब उनको चाहिए कि फिजिकल करा लेना चाहिए, लेकिन अब इलेक्शन के बाद ही उनका फिजिकल हो पाएगा, ये तो संभव है यहाँ पर पक्का, ठीक है। उसके बाद बिहार दरोगा मेंस, फिर उसके बाद ये सारे एग्जाम जितने भी स्थगित किए जा रहे, जो छोटे-छोटे एग्जाम हैं, इन सबको स्थगित करके अब दिसंबर महीना भेज दिया गया है। तो इस परीक्षा को देखिए 27 दिसंबर डेट दिया गया है। अगर संभवतः 27 दिसंबर को कोई डेट नहीं क्रैश करता है तो ये एग्जाम आपका उस दिन ले लिया जाएगा। वैसे 133 पदों की ही वैकेंसी है, ज़्यादा लोग यहाँ पे फॉर्म भरे भी नहीं है। तो इस पोस्ट के लिए जो लोग आवेदन किए हैं, अच्छा पोस्ट है, हर साल वैकेंसी इसका निकाला जाता है। पिछले बार भी निकाला गया था, रिजल्ट को देकर यहाँ पे ज्वाइनिंग भी करा दी गई है उन लोगों की। तो अब ये जो वैकेंसी का अपडेट दिया जा रहा है लगातार, लगभग सभी परीक्षाएं स्थगित हो चुकी हैं आप लोगों की, जो कि मैंने आपको बताए भी हैं। आप इनका अपडेट जो है दोस्तों, आप ऑफिशियल वेबसाइट बीपीएसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट से जाके भी चेक कर सकते हैं। ये देख सकते हैं यहाँ पे इसका लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है, आप लोग इसको डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। दोस्तों कल मैंने एक अपडेट दिया था सीएसबीसी को लेकर, यानी कि जो बिहार पुलिस सिपाही भर्ती को लेकर होमगार्ड में जो वैकेंसी निकाली गई थी, इस टैब पे आपको क्लिक करना है। देखिए होमगार्ड पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे 5 अक्टूबर के डेट में ही एक कल मैंने शाम को इसका वीडियो बना के आपको वाईटी एजुकेशन पे दिया था। तो जो भी मेरे भाई बंधु तैयारी करना चाहते हैं बिहार के किसी भी एग्जाम की, तो आप हमारा चैनल वाईटी एजुकेशन सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जी हाँ, यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे, इस क्लिक पे जाएंगे और ये जो पीडीएफ है, देखिए यहाँ पे मेंशन किया गया है ऐसे रजिस्टर्ड कैंडिडेट जिनका एप्लीकेशन सबमिट ही नहीं हुआ है, कारण बताया गया है उन कैंडिडेट का फॉर्म यहाँ पे सबमिट नहीं किया गया, मतलब फॉर्म भरे हैं कंप्लीट नहीं किए हैं उसको, ठीक है। तो ऐसे लोग हैं 6228। लेकिन जब ये चीज़ें नीचे आएंगे तो बहुत सारा पीडीएफ देखिए यहाँ पे 273 लगभग पेज है, जिसमें कि और भी लोग ऐसे हैं शामिल जिनका यहाँ पे सिलेक्शन जो है दोस्तों, जी हाँ, कारण किस वजह से रोका गया है, देखिए 3095 लोग यहाँ पे इनका फॉर्म कैंसिल कर दिया गया है, इन लोगों का फॉर्म कैंसिल कर दिया गया है। ये दूसरा लिस्ट है, लिस्ट बी है, ठीक है, और एक लिस्ट सी है। तो ये लगभग छः और तीन नौ हज़ार हो गए यही लोग यहीं पे। और कुछ ऐसे लोग हैं जिनका फॉर्म उनके फोटो और सिग्नेचर को कंप्लीट नहीं होने की वजह से उसको भी रिजेक्ट किया गया है। तो नौ नौ लगभग यहाँ पे नौ हज़ार लोग ऐसे हैं जिनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है दोस्तों। ये देख सकते हैं पूरा दो सौ तिहत्तर पेज है। और आप लोगों को क्या करना है, सर्च कर लेना भाई कि कैसे आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है। बहुत लोग कमेंट कर रहे थे कि भैया पैसे वापस मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे जिन लोगों ने फॉर्म भर दिए। नहीं, वहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया था आप लोगों को कि अगर फॉर्म गलती से भरते हैं, आपका फॉर्म रिजेक्ट होता है, तो इसकी जवाबदेही जो है विभाग नहीं होगी, आपके पैसे भी नहीं लौटाए जा सकते हैं। ये बात मेंशन किया गया था नोटिफिकेशन में ही। तो पैसे मिलने के जो आसार हैं वो भूल जाइएगा कि आप लोग अब पैसे वापस कहीं मिलेंगे भी, ठीक है। तो ये सारे अपडेट हैं दोस्तों, आप लोग अपना भी चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा ना, तो ये जो सर्च वाला बटन है, यहाँ पे ये जो सर्च वाला बटन है, इस पर क्लिक कीजिएगा, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना नाम भी सर्च कर सकते हैं यहाँ से, तो आ जाएगा। नाम तो वैसे एक लोगों का बहुत सारा हो सकता है, लेकिन रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ यूनिक है, तो इसको डालिएगा यहाँ पे और आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या नहीं हुआ है। तो आशा करते हैं कि आप लोग यहाँ पे भी इसको भी चेक कर लेंगे ज़रूर से ज़रूर। और कोई भी डाउट होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, आपके हर सवाल का जवाब दिया जा रहा है यहाँ से। और ये सारे अपडेट हम आप तक पहुँचा भी रहे हैं अपने चैनल के माध्यम से, पल पल की खबर है, ये अपडेट है। चलिए दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। और आप लोग जो हमारे चैनल वाई टी एजुकेशन पे नहीं ज्वाइन किए हैं, देखिए चैनल पे जाएंगे तो चैनल के इस रेड कलर के बटन को दबा के यहाँ भी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन यहाँ से भी आपको मिल सके, क्योंकि हम यहाँ पे आपकी एग्जामिनेशंस की तैयारी करवा रहे हैं। जो भी छात्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं बिहार दरोगा या बिहार कांस्टेबल के लिए, वो शाम को आठ बजे वाला ये वीडियो डेली देखेंगे। जी हाँ, और सुबह छः बजे का करंट अफेयर, आज का करंट अफेयर नहीं आ पाया है, थोड़ी देर के बाद यहाँ पे पब्लिश किया जाएगा कुछ इंपॉर्टेंट क्यूज आपको करंट अफेयर से रिलेटेड, ठीक है, तो वो देखिएगा जरूर यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ भी चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा और इनका टेलीग्राम चैनल आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पे क्या है कि हम लोगों ने शेयर किए हैं, जी हाँ, उनके सारे पीडीएफ, तो आप लोग हमारा वाई टी एजुकेशन का टेलीग्राम और Education Key86 का टेलीग्राम भी जरूर ज्वाइन करेंगे। दोनों का ही टेलीग्राम अलग अलग है, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। आशा करते हैं कि आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और जो भी अपडेट आ रहे हैं इन सभी विभाग से परीक्षाओं को लेकर हम आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश भी कर रहे हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। फिर से एक परीक्षा स्थगित हुआ है, दिसंबर का इंतज़ार कीजिए, दिसंबर में सारी परीक्षाएं हैं और नवंबर से शुरू हो जाएगा परीक्षा लगभग, ठीक है। तो सारी सरकार बन जाने दीजिए, सरकार आशा कीजिए कि अच्छी सरकार बने तो आपको ये फ़ायदा हो सके। जी हाँ, इलेक्शन अगर अच्छे से हो जाता है, अच्छी सरकार आ जाती है जो कि सारी परीक्षाएं लें, तो अच्छी बात है यहाँ पर। तो ये अपडेट देना था मुझे आप तक सारी परीक्षाओं को लेकर। अब मैंने सारा आपका जो जो डाउट है वो क्लियर कर दिया है। अब आप लोग जो भी इस वीडियो पे कमेंट करना चाहते हैं कमेंट कीजिए, पूछ सकते हैं जो भी आपके डाउट होते हैं।